दोस्तों रिसेंटली ATHER Energy ने Ather 450X Indian market में लॉन्च किया था। एंड लिटरली ये गाड़ी जब से लॉन्च हुई है ना, कंपनी ने जो गोल सेट किया था सेल्स के रिगार्डिंग, वो फाइनली वो अचीव करना स्टार्ट कर चुके हैं। क्योंकि जब ये गाड़ी नहीं आई थी उसके पहले इनके साढ़े तीन चार हजार से ज्यादा गाड़ियां सेल नहीं होती थी। जब से ये जेन थ्री लॉन्च हुई है उसके बाद से कंपनी का लिटरली जो सेल्स है वो काफी अच्छे देखने को मिल रहा है। सात साढ़े सात हजार तक भी ये लोग जा चुके हैं इन टर्म्स ऑफ सेल्स। वैसे देखा जाए तो जेन थ्री है उसमें रेंज ठीक ठाक है, इतना भी ज्यादा नहीं है अगर कंपटीशन से देखा जाए तो 105 किलोमीटर। और ये चीज अभी भी इनके लिए थोड़ा सा ड्रॉबैक है क्योंकि कंपटीशन में इससे ज्यादा रेंज वाली गाड़ियां ऑलरेडी है इस प्राइस पॉइंट में और इससे कम प्राइस पॉइंट में। बट अब जो नया साल है वो ATHER Energy के लिए काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि ATHER Energy की तरफ से एक नई न्यूज निकल के आ रही है कि ATHER Energy January का जो मंथ है, स्टार्टिंग मंथ है, उसको और बेहतर बनाना चाहती है और 2023 को और अच्छे से स्टार्ट करना चाहती है। ATHER Energy 7 तारीख को एक इवेंट ऑर्गेनाइज करने वाला है जिसमें वो बहुत सारी चीजें रिवील करने वाला है और सुनने को मिला है कि एक ईवी गाड़ी भी वो इंट्रोड्यूस करने वाले हैं उस इवेंट में। और इस इवेंट के लिए ATHER Energy के जो कम्युनिटीज है उनको भी इन्वाइट किया गया है, जिससे कि जो कम्युनिटी इंटरेक्शन होगी इस इवेंट के द्वारा वो ज्यादा अच्छा रहेगा इस कंपनी के लिए। वैसे तो मैं आपको बता दूं ATHER Energy लगभग 2 या 2.5 साल से ये कम्युनिटी इवेंट कराता रहता है। ओला तो रिसेंटली स्टार्ट किया है, उससे पहले से ही ATHR Energy ये इवेंट करते थे। इसमें ये था कि हाँ, इन्होंने हाईलाइट नहीं किया कि ऐसा ऐसा इवेंट हो रहा है, बट इवेंट होता है। और इवेंट होने कारणवश ये जो लोग आते हैं इस इवेंट में, जो कम्युनिटी इवेंट्स होता है उसमें वो प्रॉपर गुडीज भी प्रोवाइड करता है। इससे आप बोल सकते हो कि हाँ, एक फील गुड कराने के लिए उन कंज्यूमर्स को जिन्होंने Ather 450x actual में खरीदी है। इवन गुडीज ऐसा नहीं देते कि दे दिया, एक रिवॉर्ड की तरह देते हैं। अब बात करते हैं कि 7 January को क्या है। वेल, अभी तक लिस्ट पता नहीं चली है कि क्या-क्या चीज होने वाला है 7 तारीख को, बट हाँ, एक नई ईवी गाड़ी होगी क्योंकि जो जेन थ्री है वो लॉन्च हुए 6 महीने हो चुके हैं और इंडियन मार्केट में कभी भी 6 से 7 महीने से ज्यादा सिंगल गाड़ी को सस्टेन नहीं करना चाहिए। ओला के केस में देख लीजिए, इवन एथर भी हर 6 महीने में कोई ना कोई गाड़ी वो लाता रहता है। जब नहीं लाया था तब की बात अलग है क्योंकि उस टाइम कंपटीशन नहीं था। Now the competition is really high. So Ather Energy अब एक नई गाड़ी के साथ आपको देखने को मिलेगी, उस कम्युनिटी इवेंट में देखने को मिलेगी। हालांकि इस गाड़ी में सुनने को मिला है कि जो रेंज है वो थोड़ा ज्यादा देखने को मिलेगा, इवन जो फीचर्स है वो भी आपको अब ज्यादा देखने को मिलेगा। बट हाँ, ये सारी चीज के लिए एक्स्ट्रा पैसे भी चार्ज करेगी ATHR Energy. कंपटीशन की बात करें तो अभी बहुत तेजी से कंपटीशन देखने को मिल रहा है ये वाला जो प्रीमियम कैटेगरी है ना उसमें। और ये कंपटीशन बढ़ाने का सबसे मेन जो कंपनी है वो है ओला, और उसकी सबसे इंपॉर्टेंट गाड़ी Ola S one and S one pro. S one की जो डिमांड है वो एस वन प्रो से बहुत ज्यादा है। लोगों को एस वन ज्यादा पसंद आ रही है क्योंकि वो एक वैल्यू फॉर मनी फिट बैठ रही है। मैं आपको बता दूं ATHR Energy को जो रेंज है 105 किलोमीटर, वो आपको ओला एस वन में ही मिल जाता है। अब ओला एस वन का जो प्राइस वो आपको पता ही है कितना ही अट्रैक्टिव है। एक लाख बीस हजार के अंदर आपको गाड़ी आ जाती है। ऑन रोड की बात करो उससे कम में भी काफी जगह मिल जाती है, काफी जगह एक लाख बीस के ऊपर भी है, काफी जगह एक लाख के नीचे भी है। डिपेंड करता है कि कौन से एरिया में किस टाइप की सब्सिडी मिल रही है। सो कंपटीशन को देखते हुए ATHER ENERGY को प्रीमियमनेस के साथ एक अच्छी गाड़ी भी प्रोवाइड करनी चाहिए। सो कंपनी अब वही कर रही है। लेट्स सी प्राइस कितना होता है, क्या क्या नए फीचर्स ऐड करने वाले हैं, क्योंकि फीचर्स गेम भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि ओला के केस में फीचर्स अलग ही लेवल पे चले जा चुके हैं भाई, एक अलग ही लेवल पे। ATHER वहां पे देखा जाए तो हाँ, उनका जो फीचर्स है वो अब बेसिक हो चुका है, वो अब हर गाड़ी में मिलती है। अब थोड़ा सा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करना पड़ेगा ATHER ENERGY को, जो चीज वो 7 January को अनवील करने वाले हैं। सो आज की वीडियो बस एक छोटा सा अपडेट था। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना, नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, अच्छा तो प्लीज शेयर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।